जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, दिन की शुरुआत हमारे पूरे दिन के स्वास्थ्य और काम को प्रभावित करती है। अगर शुरुआत ताजगी भरी होगी तो पूरे दिन स्फूर्ति बनी रहेगी। एक और जहाँ कुछ आदतें सेहतमंद बनाती हैं तो वहीं कुछ आदतें ऐसी भी होती हैं जो आपको बीमार कर सकती हैं। सुबह जल्दी सोकर उठना एक अच्छी आदत है। हम में से कई लोग ऐसे होंगे जो सुबह उठकर पानी पीते हैं, कुछ मेडिटेशन करते होंगे, कुछ वर्कआउट करते होंगे तो कुछ मॉर्निंग वॉक पर जाते होंगे। एक और जहाँ ये सभी आदतें सेहतमंद जीवन शैली का हिस्सा हैं, वहीं कुछ आदतें ऐसी भी हैं जिनका हमारे स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। जब हम सुबह सोकर उठते हैं तो हमेशा सोचते हैं कि कुछ ऐसा देखने को मिले जो शुभ हो या जिसे देखने से दिमाग और मन को शांति मिले, पूरा दिन अच्छा जाए। इसके लिए कई तरह के धर्म कर्म भी करते रहते हैं। हम हमेशा आँख खुलते ही कुछ अच्छा देखना चाहते हैं जिससे हमारा पूरा दिन अच्छा व्यतीत हो। इस बारे में शास्त्रों में भी बताया गया है कि सुबह कौन सा काम करने से पूरा दिन अच्छा जाता है। तो आइए जानते हैं ऐसे ही दस कामों के बारे में जो आपको सुबह उठकर ज़रूर करने चाहिए। नंबर एक, माता पिता का आशीर्वाद। दोस्तों, रोज जब भी घर से निकलें तो उसके पहले अपने माता पिता और घर के बड़े बुजुर्गों के पैर छूकर आशीर्वाद लेना चाहिए। ऐसा करने से आपकी कुंडली में स्थित सभी विपरीत ग्रह आपके अनुकूल हो जाएंगे और शुभ फल प्रदान करेंगे। माता पिता के आशीर्वाद से आप पर आने वाला संकट टल जाएगा और आपके बिगड़े हुए काम बनने लगेंगे। नंबर दो, गाय को रोटी खिलाना। भोजन के लिए बनाई जा रही रोटी में से पहली रोटी गाय को निकाल दें। धर्म ग्रंथों के अनुसार गाय में सभी देवताओं का निवास होता है। अगर प्रतिदिन गाय को रोटी दी जाए तो सभी देवता प्रसन्न होते हैं और आपकी हर मनोकामना पूरी कर सकते हैं। नंबर तीन, चींटियों को आटा डालना। अगर आप चाहते हैं कि आपकी किस्मत चमक जाए तो रोज़ चींटियों को शक्कर मिला हुआ आटा डालें। ऐसा करने से आपके पाप कर्मों का क्षय कम हो जाता है और पुण्य कर्म उदय होते हैं। यही पुण्य कर्म आपकी मनोकामना पूर्ति में सहायक होते हैं। नंबर चार, साफ सफाई करना। घर को हमेशा साफ और स्वच्छ रखना चाहिए। रोज सुबह झाड़ू पोछा करें। सूर्यास्त के बाद झाड़ू पोछा नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी रूठ जाती है और व्यक्ति को आर्थिक हानि का सामना करना पड़ सकता है।
धर्म ग्रंथों के अनुसार जो व्यक्ति सूर्यास्त के बाद झाड़ू पोछा करता है, देवी लक्ष्मी उस घर में निवास नहीं करती और वहाँ से चली जाती हैं। नंबर पाँच, हरियाली देखना। भारत में खेत आपको आसानी से देखने को मिल जाएंगे। अगर पुराणों की बात करें तो गरुड़ पुराण के अनुसार अगर आपने खेतों में हरी भरी फसल और पकी हुई फसल देख लें तो आपको पुण्य और लाभ ज़रूर मिलता है। अगर आपके लिए पॉसिबल नहीं है खेत देखना तो आप अपने गार्डन में जाकर कुछ मिनट के लिए ज़रूर बैठें। नंबर छः, रोज़ सुबह उठकर सूर्य को जल चढ़ाना। शास्त्रों में बताया गया है कि जो लोग ब्रह्म मुहूर्त में उठकर रोज़ सुबह सूर्य को नियमित रूप से जल चढ़ाते हैं, वो लोग समाज में मान सम्मान प्राप्त करते हैं और सेहत के लिहाज से उनकी उम्र लंबी होती है। नंबर सात, तुलसी को जल चढ़ाना। आपको रोज़ सुबह उठकर तुलसी को जल चढ़ाना चाहिए ताकि आपके ऊपर देवी देवताओं की कृपा बनी रहे। शास्त्रों में बताया गया है कि जिस घर में तुलसी होती है और जो लोग तुलसी की देखरेख करते हैं, उनके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। नंबर आठ, अपने घर के मंदिर में हर रोज़ पूजा करें। आपको हर रोज़ अपने घर के मंदिर में पूजा करनी चाहिए और वहाँ पर धूप, दीप, अगरबत्ती जलानी चाहिए, जिसके धुएं से वातावरण शुद्ध होता है और नकारात्मक ऊर्जा घर से नष्ट हो जाती है। नंबर आठ, घर से निकलने से पहले दही का सेवन करें। आप जब भी घर से सुबह निकलते हैं, अपने ऑफिस जाते हैं, अपनी नौकरी के लिए निकलते हैं, दुकान के लिए निकलते हैं, तो आपको घर से निकलने से पहले थोड़ी सी दही, मीठी दही का सेवन करना चाहिए, जिससे आपके कार्यों में आने वाली बाधाएं दूर होती हैं और आपको शुभ फल मिलते हैं। नंबर नौ, सुबह जल्दी उठना। अगर आप सुबह को जल्दी उठ जाते हैं तो आपको पूरे दिन शरीर में ताजगी महसूस होगी। इससे आपका शरीर तो स्वस्थ रहेगा ही और साथ ही सूर्योदय से पहले उठने से यानी ब्रह्म मुहूर्त में उठने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है। नंबर दस, योग और ध्यान करना। आपको लंबे समय तक स्वस्थ और जवान रहने के लिए योग और ध्यान हर रोज़ करना चाहिए, जिससे आप सभी प्रकार की बीमारियों से दूर रह सकेंगे। ध्यान से क्रोध को काबू में रखा जा सकता है। योग हमें रोगों से लड़ने में मदद करता है। और इन सभी के साथ आपको किसी के भी साथ दुर्व्यवहार, कटु वचन नहीं बोलने चाहिए। आपको अपना व्यवहार सभी के साथ मधुर रखना चाहिए। दोस्तों, ये थी वो दस बातें जो आपको रोज़ सुबह उठकर करनी चाहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।